हेलो स्टूडेंट्स, मैं ऋषिकेश रेड्डी आप सभी का वेलकम करता हूं आपके चाहते प्लेटफॉर्म Visional Partners Chemistry पर। तो काफी बड़ी न्यूज है बच्चों, आप सभी को इंतजार था, board exam के डेट तो आ गए, लेकिन mhtcet का एग्जाम कब होने वाला है, ठीक है, तो वो राज बच्चों अभी खुल गया है, आपका इंतजार खत्म हुआ है। mhtcet 2025 का Time Table आ गया है, रिलीज हो चुका है, डेट समय पता चल गई है, है ना, कि कब से आपका mhtcet का एग्जाम होने वाला है। mhtcet के साथ ही बच्चों, mhtcet में तो पीसीएम, पीसीएम ग्रुप, पीसीबी ग्रुप तो होता ही है, उसके साथ आपका नर्सिंग का एग्जाम कब होगा, उसके साथ आपका बीसीए, बीबीए का सीईटी एग्जाम कब होगा, ये सारी डेट्स बच्चों रिलीज हो गई है। तो ये आज का ही नोटिफिकेशन है, आज का डेट 27, ठीक है, आज ही बच्चों ये रिलीज हुआ है 27 तारीख को। ओके, आपका जो सीईटी सेल है, है ना, सीईटी सेल जो आपका एग्जाम कंडक्ट करता है, ओके, उन्होंने बच्चों डेट आउट कर दी है कि कब आपका एग्जाम होगा, कितने दिनों तक आपका एग्जाम चलेगा, क्योंकि एग्जाम जो होते हैं वो शिफ्ट में होते हैं, अगर आपको पता नहीं है ना, तो अलग-अलग शिफ्ट में, अ, आपके एग्जाम होने वाले हैं, अलग-अलग डेट को आपके एग्जाम होने वाले हैं। तो वो शिफ्ट कौन सी होगी वो तो आपको बाद में पता चलेगा। अब आपको एक रफली Time Table पता चल गया है कि कब से आपका पीसीएम का एग्जाम होने वाला है, कब से पीसीबी का एग्जाम होने वाला है। तो ये डेट्स है बच्चों आपकी, जैसे आपका जो इसका एग्जाम है, है ना, मतलब जो बीबीए बीसीए जो बच्चे देने वाले हैं, बीबीएम बीएमएस के जो एग्जाम है, सीईटी एग्जाम, वो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में जो बच्चे देने वाले हैं उनका एग्जाम रहेगा फर्स्ट अप्रैल, सेकंड अप्रैल और थर्ड अप्रैल को रहेगा। मतलब सबसे पहले है ना, ये इस साल मतलब 2024 में ये एग्जाम सबसे लास्ट में हुआ, ठीक है, और अभी ये सबसे पहले है 2025 को जो बच्चे देने वाले हैं उनके लिए। कब होगा? फर्स्ट अप्रैल, सेकंड अप्रैल और थर्ड अप्रैल को। जो बच्चे नर्सिंग का सीईटी देना चाहते हैं, ठीक है, उनका एग्जाम रहेगा सेवन अप्रैल और एट अप्रैल को, है ना। नर्सिंग वालों का एग्जाम कब है? सेवन अप्रैल और एट अप्रैल को। अब इंपॉर्टेंट चीज ये कि जो हमारा mhtcet का एग्जाम है, है ना, मतलब जो बच्चे पीसीबी ग्रुप के लिए दे रहे हैं, फिजिक्स Chemistry बायो के लिए दे रहे हैं, मेडिकल फील्ड में जाना चाहते हैं, फार्मेसी में जाना चाहते हैं, एग्रीकल्चर में जाना चाहते हैं, उन बच्चों का जो एग्जाम है वो स्टार्ट होने वाला है नाइन्थ अप्रैल से और एंड होगा सेवनटीन्थ अप्रैल को। उसमें 10 और 14 अप्रैल को एग्जाम नहीं होगा, ठीक है, उस दो दिन छुट्टी रहेगी। आपका एग्जाम कब स्टार्ट होने वाला है? नाइन्थ अप्रैल को, चलेगा कब तक? सेवनटीन्थ अप्रैल को। और जो बच्चे पीसीएम ग्रुप के लिए एग्जाम दे रहे हैं, mhtcet का एग्जाम पीसीएम ग्रुप वाले, मैथ वाले बच्चे, फिजिक्स Chemistry मैथ वाले, ठीक है, जैसे जिनका जनरल साइंस है वो तो दोनों एग्जाम देंगे, और जिनका फिशरी होता है वो पीसीबी वाला देंगे, और जिनका कंप्यूटर साइंस वाले बच्चे हैं वो पीसीएम वाला देते हैं, बराबर, जिनका बायो नहीं होता वो पीसीएम देंगे। तो जनरल जनरल वालों को तो दोनों दोनों दे सकते हैं, पीसीबी भी दे सकते हैं, पीसीएम भी दे सकते हैं। तो ये पीसीएम वालों का एग्जाम 19 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है, 27 अप्रैल तक, 10 दिन चलेगा, 10 में से कोई तो भी डेट आपका होगा, है ना। यहाँ पे भी ये 9 अप्रैल से लेके 17 अप्रैल तक पीसीबी का और 19 से लेके 27 अप्रैल तक पीसीएम का, उसमें 24 तारीख को छुट्टी रहेगा, है ना, 24 तारीख को पेपर नहीं होगा। मतलब डेट्स तो हमें पता चल गई बच्चों। अभी आपका board exam कब खत्म होने वाला है तो आपको पता होगा, तो आपका board exam 11 फेब को स्टार्ट हो रहा है और खत्म हो रहा है 27 फेब को, जनरल साइंस वालों का, है ना। जनरल साइंस वालों के बारे में अभी, अभी अगर हम सोचते हैं तो board exam 27 फेब को खत्म होगा। अब 27 फेब के बाद जो पीसीबी वाले बच्चे हैं उनका एग्जाम 9 अप्रैल को होने वाला है सीईटी का, लगभग 45 डेज बच्चों उनको मिलेंगे, ठीक है। पीसीबी ग्रुप वाले बच्चों को board exam के बाद कितने दिन मिलने वाले हैं, 45 डेज मिलने वाले हैं सीईटी की प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। और जो पीसीएम वाले बच्चे हैं ये 9 से लेके 17 तक है, इसका 19 से लेके 27 तक है, तो इनको 10 दिन इनसे ज्यादा मिलने वाले हैं। मतलब जो पीसीएम वाले बच्चे हैं उनको 55 डेज मिलेंगे लगभग, है ना, अप्रोक्सीमेटली। तो पीसीबी वाले को वालों को 45 डेज, पीसीएम वालों को 55 डेज मिलेंगे board exam के बाद। ओके, तो board exam के बाद आपको क्या करना है, सभी जो आपका board exam के लिए आपने थ्योरेटिकल पार्ट पढ़ा होगा, है ना, उसके एमसीक्यू प्रैक्टिस करने होंगे, जो कुछ पढ़ा है उसको रिवाइज करना होगा, ठीक है। 45 से 55 डेज आपके पास है, उतने दिनों उतने दिनों में आपको रिवीजन करके फाइनली सीईटी एग्जाम को देना है। तो समराइज क्या है, तो आपका सीईटी का एग्जाम का डेट आ गया है। लगभग जो बच्चे हैं वो पीसीबी और पीसीएम ग्रुप का एग्जाम देते हैं मैक्सिमम बच्चे, तो उनका एग्जाम 9 अप्रैल से पीसीबी वालों का स्टार्ट हो रहा है 17 अप्रैल तक, और पीसीएम वालों का 19 अप्रैल से लेकर 27 अप्रैल तक चलने वाला एग्जाम, ठीक है। तो यही इंफॉर्मेशन बच्चों आपको इस वीडियो में देनी थी। तो एक और चीज, अब कुछ बच्चों के अ, मन में आ रहा होगा कि अभी बोर्ड और MHT-CET exam को मैनेज कैसे करें, है ना, तो उसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा दोनों एग्जाम को आपको कैसे मैनेज करना है, ठीक है। तो ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए बच्चों आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, आपके दोस्तों के साथ शेयर करो, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, आपके दोस्तों को पता चलना चाहिए एग्जाम का डेट आ गया, अभी तो सीरियस हो जाओ, अभी तो पढ़ना शुरू करो, है ना। तो इसलिए आपको ये वीडियो शेयर करना है आपके दोस्तों के साथ। तो मिलता है बच्चों अभी ऐसे ही अगले अमेजिंग सेशन में। Bye bye.